Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग अपना next lecture, drug distribution to ICCU, ICU, NICU, emergency wards वगैरह। हमने इससे पहले वाले लेक्चर में ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन टू नॉर्मली, मतलब एक हॉस्पिटल में नॉर्मली किस तरह से ड्रग डिस्ट्रीब्यूट होता है, क्या होता है सिस्टम उसका, वो सब देखा कि कैसे डॉक्टर प्रिस्क्राइब करेगा और कहां से कहां ड्रग्स वगैरह जाता है। ठीक है, अब यहां पर क्या है, अपना स्पेशली कहां फोकस रहने वाला है, ICCU, ICU, जो हमारे इमरजेंसी वार्ड्स होते हैं, इमरजेंसी वार्ड्स अलग आ जाएगा, ये सब भी कहीं ना कहीं इमरजेंसी ही है, लेकिन एक हार्ट के लिए हो जाएगा, एक नॉर्मल एक्सीडेंटल हो जाएगा, एक बच्चों वाला हो जाएगा, ये इमरजेंसी नॉर्मल इमरजेंसी हो जाएगी। ठीक है, साथ साथ में हम समझेंगे Automated drug dispensing system. आजकल क्या हो गया है कि होता क्या है, डॉक्टर का पर्चा आता है, फिर वहां पे एक लोग चढ़ाएंगे, ठीक है ना, फिर एक बंदा लेके जाएगा पर्चा, दवाइयां निकालेगा, बिलिंग होगी, तमाम चीजें रहती हैं। ऑटोमेटिक में केवल आप बैठ करके इस सिस्टम पे कमांड कर देंगे। रोबोटिक सिस्टम मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा किस तरह से दवाइयां निकालेगा, कलेक्ट करेगा और सामने ला करके रख देगा। आखिरी में बस एक बारी जो फार्मासिस्ट होता है वो देख लेता है कि हाँ दवाइयां सही है कि नहीं है, कोई टेक्निकल मिस्टेक हो सकती है। ठीक है, आओ स्टार्ट करते हैं। तो लेक्चर नंबर सेकेंड है हमारा drug distribution का। तो यहां पर हम पहले बात कर लें कि आखिरकार जो टर्म्स हमको मिली हैं पढ़ने के लिए, वो टर्म्स हैं क्या क्या। ठीक है, तो देखो क्या है ICCU. ICCU क्या होता है? The intensive coronary care unit. Intensive मतलब गहन, बहुत अच्छे से, बहुत ज्यादा कोरोनरी केयर यूनिट, कहीं ना कहीं हार्ट का मामला हो गया, जो हार्ट पेशेंट होते हैं, ठीक है ना। ये जो unit dedicated to the treatment of heart conditions. ये जो यूनिट है ICCU स्पेशली किसके लिए है? हार्ट कंडीशंस के लिए है, मतलब कि दिल के मरीजों के लिए है। Such as coronary heart disease, ठीक है, heart attack, cardiac arrest and heart failure. Overall heart का जब इमरजेंसी केस फंस जाएगा आकर के, तो उनको लोगों को जो हॉस्पिटल में है ऐसे पेशेंट्स को हम लोग ICCU में एडमिट करते हैं। ठीक है, आगे आते हैं ICU, intensive care unit. Intensive care unit, ठीक है ना, बहुत अच्छे से केयर करने वाली एक इकाई, यूनिट मतलब एक department. Life support is provided in intensive care unit. Life support यानी कि जब इंसान मर रहा हो किसी और वजह से, हार्ट की प्रॉब्लम नहीं है, किसी और वजह से उसकी मौत होने वाली हो या बहुत ही क्रिटिकल कंडीशन में हो, तो उसको यहाँ ICU में एडमिट किया जाता है। ICU सबने सुन रखा होगा, ठीक है। प्रोवाइडेड है in an intensive care unit for critically ill patients. Critically ill, critically ill, critically मतलब बहुत ज्यादा बीमार है, इल मतलब बीमार है। NICU, neonatal intensive care unit, तो एक तरह से ये ये भी ICU है, लेकिन नियोनेटल, नियोनेटल मतलब बच्चों का, जो जस्ट पैदा हुए बच्चे होते हैं, एक दिन के, दो दिन के, ठीक है ना, उनके लिए ये होती है, तो इसको हम एनआईसीयू कहते हैं। Also known as intensive care nursery, nursery भी कह दिया जाता है इसको, ठीक है। Is a unit specialising in care of ill और प्रीमेच्योर न्यूबॉर्न इन्फेंट्स। प्रीमेच्योर, कुछ कुछ बच्चे 9 महीने के ना होकर के 7 महीने में उनकी डिलीवरी हो जाती है, करनी पड़ती है किसी वजह से, 8 महीने में ही उनकी डिलीवरी हो गई है, पूरी बॉडी उनकी ग्रो नहीं कर पाई है, तो वो बच्चे, ऐसे बच्चे एक एक महीने तक इस एनआईसीयू में रहते हैं, दे-, आ, उसकी डॉक्टर की देखरेख में, ठीक है। तो ये एनआईसीयू, ये भी आईसीयू है, बस स्पेशली बच्चों के लिए है, तो नियोनेटल लगा दिया गया आगे, तो ये एनआईसीयू हो गया। The first 28 days of life are referred to as neonatal, refer भी कर दिया। जैसे मैंने एक या दो दिन कहा था, तो स्टार्टिंग के जो 28 दिन होते हैं उसको हम लोग नियोनेटल कहते हैं। तो 28 दिन जो देखभाल करी जाएगी बच्चे की वो एनआईसीयू के अंदर होती है। Emergency wards also known as accident and emergency department, यानी कि आईसीयू में और इमरजेंसी वार्ड में क्या अंतर आ गया। आईसीयू में एक पेशेंट है, उसका एक्सीडेंटल केस नहीं है, लेकिन तबीयत खराब है किसी ना किसी वजह से कि उसको मौत हो सकती है, उसकी डेथ हो सकती है। एक हो गया इमरजेंसी वार्ड, यहाँ पे एक्सीडेंट की वजह से दिक्कत में आ गया इंसान, तो also known as accident and emergency department, emergency room और कैजुअलिटी डिपार्टमेंट, कई सारे नाम है इसके। It is medical, uh, it is a medical treatment facility specializing emergency medicine. The acute care of patient present without prior appointment. यहाँ पर कोई अपॉइंटमेंट नहीं होता है पहले से, कैजुअलिटी हुई है, इंसान का एक्सीडेंट हो गया है, बहुत क्रिटिकल कंडीशन में लाके सीधा एडमिट कर दिया जाता है, आइदर बाय ओन मींस और एंबुलेंस, ठीक है ना। तो उसको वहां पे क्या एडमिट किया जाएगा, खुद से या एंबुलेंस के माध्यम से, ठीक है। तो ये इमरजेंसी वार्ड है। तो यानी कि जो टॉपिक्स है हमारे पास ICCU, ICU, NICU, emergency ward, ये हमने जाना कि ये होते क्या हैं। अब थोड़ा सा इनको <coughs> डिटेल में देखते हैं, ठीक है, क्योंकि, अ, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, distribution के अलावा कहीं दाएं बाएं से भी आ सकते हैं, तो थोड़ा सा डिटेल, थोड़ी सी डिटेल लेके चलेंगे हम लोग इसकी। इंटेंसिव कोरोनरी केयर यूनिट, ठीक है ना, कोरोनरी केयर यूनिट अरोज, कब ये आया था, अस्तित्व में कब आया था, कब पहली बार ये इस दुनिया में आया था, तो 1960 में इसका पहली बार इसकी नींव रखी गई थी। एज इट बिकेम ऑब्वियस, जैसे कि बिल्कुल क्लियर है, that constant supervision by highly trained personnel, ठीक है ना, कार्डियोपल्मोनरी रिसुसाइटेशन से हम सीपीआर भी कहते हैं, एंड मेडिकल इंटरवेंशन में minimise death from cardiovascular disease complication. तो बता रहा है कि एक हाईली ट्रेन्ड पर्सनल होने चाहिए, ठीक है, यानी कि जब हम ICCU में एडमिट करेंगे तो वहां पर बहुत ज्यादा हाईली ट्रेन्ड पर्सनल होंगे, ठीक है ना, सीपीआर देने की व्यवस्था होगी, मेडिकल इंटरवेंशन दवाइयों का रहेगा, जिसकी वजह से डेथ जो है उसको कार्डियोवास्कुलर डिजीज की वजह से उसे मिनिमाइज किया जा सकता है, यानी कि मौतों को कम किया जा सकता है या मिनिमाइज कर दिया जाएगा। Okay, patient who are critically unwell are admitted to ICCU, जो हार्ट की वजह से पूरी तरीके से बीमार है उसको आईसीसीयू में एडमिट किया जाएगा। The availability of treat, टेलीमेट्री, टेलीमेट्री होता है ट्रैकिंग ऑफ हार्ट बीट, ठीक है ना। हार्ट बीट को यहाँ पर एक लगा दिया जाता है चिप जैसा, वो हार्ट बीट को पूरा ट्रैक करेगा। तो अवेलेबिलिटी ऑफ टेलीमेट्री और कंटिन्यूअस कार्डियोग्राफिक मॉनिटरिंग वो लगा दी जाती है, साथ साथ में कार्डियोग्राफिक मॉनिटरिंग बीट्स उसके चेक करती जाती है मशीन लगातार। देखा है ना तुम लोगों ने, मशीन वो चलता रहता है, टी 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 कंप्यूटर चलता रहता है। और heart rhythm is a key element of coronary treatment. भाई ये लगातार हमको वॉच करना है कि सही चल रहा है, क्योंकि हमको कैसे पता हार्ट सही चल रहा है नहीं चल रहा, हम उसी सिग्नल को देख करके अपना काम करते हैं। पेशेंट विद मायोकार्डियल इंफार्क्शन और अनस्टेबल एंजाइना और commonly admitted to the coronary care unit, ये दोनों टर्म से बहुत अच्छे से तुम लोग वाकिफ हो, है ना। कहां पढ़ा है हम लोगों ने, फार्माकोथेराप्यूटिक्स में, है ना, मायोकार्डियल इंफार्क्शन और अनस्टेबल एंजाइना। ऐसे पेशेंट को यहाँ एडमिट किया जाता है। Myocardial infarction is the most common morbidity discovered. Heart के केस में मायोकार्डियल इंफार्क्शन सबसे ज्यादा मौत की वजह है, ठीक है, या हार्ट के खराब होने की वजह है। The majority of the medications prescribed were from W H O essential drug list. जो मेडिकेशंस प्रिस्क्राइब की गई हैं वो डब्ल्यू एच ओ की एसेंशियल ड्रग लिस्ट से प्रिस्क्राइब की गई हैं, जैसे कि tablet aspirin is the most commonly prescribed medicine. Heart के केस में सबसे ज्यादा जो प्रिस्क्राइब मेडिसिन होती है वो एस्पिरिन होती है। उसके अलावा प्रोमिथाजीन, हेपारिन, हाइड्रोकोर्टिसोन, ठीक है, buprenorphine, streptokinase, metoprolol, pentazocine and furosemide are among the most commonly utilized injections. Antibiotics are used less frequently. तो यहां पर तुमको बेटा क्या ध्यान रखना है कि हमारे पास drug distribution का यहां पर एक लास्ट में एक लाइन आएगी, जितने भी ऊपर हमने वार्ड पढ़े ICU, ICCU, इमरजेंसी वार्ड, ठीक है ना, वहां पर ड्रग्स पहले से मौजूद रहती हैं। पहली चीज वहां पर ये, ये, ये नहीं होता कि हाँ डॉक्टर लिखेगा फार्मेसी जाएगा, इतने में तो पेशेंट निकल जाएगा, ठीक है, इतना टाइम नहीं है। तो वहां बगल में ही छोटा सा रहता है एक, कुछ भी कह लो कंपार्टमेंट रहेगा, या जस्ट उसके अटैच, उसी कमरे से अटैच बगल में एक फार्मेसी रहेगी, वहां पे ऑलरेडी सारी दवाइयां पहले से मौजूद रहती है इमरजेंसी वाली, ठीक है। अब यहाँ पे हमें समझना क्या है, क्वेश्चन क्या आ सकता है जो इंटेंसिव केयर यूनिट एक्स्ट्रा पढ़ाया है, आखिरकार ICCU में किस प्रकार की मेडिसिन पहले से अवेलेबल रहती हैं। तो ये कुछ मेडिसिन के एग्जाम्पल हैं जिसमें एस्प्रिन, तो बड़ा कॉमन सा क्वेश्चन आ सकता है, ICCU में जो मेडिसिन होती है उनमें से कौन सी मेडिसिन अवेलेबल है, तो आंसर क्या आ जाएगा, एस्प्रिन आ जाएगा, या इनमें से कोई भी मेडिसिन वो ऑप्शन में दे सकता है, ठीक है ना। तो ये तीन पॉइंट यहां से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तुम्हारा उठ सकता है। आगे आते हैं, Intensive care unit, the following is the list of the eight most commonly utilized medication in emergency situation. अब देखो यहां पर क्या है, एस्प्रिन नहीं है, तो क्वेश्चन बनेगा which of the following drug is not used in ICU, ये दे देगा ऑप्शन, ये दे देगा, जैसे मान लो क्वेश्चन बन गया तुम्हारा which of the following medicine not used in ICU, ठीक है ना, ए बी सी और डी। तो इसमें चार तीन ऑप्शन यहां से दे देगा, एक ऑप्शन क्या दे देगा, एस्प्रिन दे देगा। तो तुम्हें पता होना चाहिए एस्प्रिन यहां पे इस्तेमाल नहीं होती है, एस्प्रिन ICCU में इस्तेमाल होती है। तो दवाइयां इंपॉर्टेंट है कि किस डिपार्टमेंट में कौन सी दवाइयां हैं, ठीक है। Now neonatal intensive care unit NICU, organ immaturity, obviously बात है जब बच्चा जस्ट पैदा हुआ है उसके ऑर्गन पूरी तरह से डेवलप नहीं है, कॉन्जेनिटल डिजीज या कोई पैदाइशी बीमारी है बच्चे को, और बर्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स या जन्म होने के बाद उसको कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रखी हैं, are the most common most common reasons that neonates brought to the NICU. इन्हीं वजह से एक नियोनेट को यानी कि एक जस्ट पैदा हुए बच्चे को एनआईसीयू में एडमिट किया जाता है। They monitor medication doses and levels, ठीक है ना, यहां पर उसका मेडिकेशन डोजेस कितना दिया जा रहा है, कितना लेवल दिया जा रहा है, सब मॉनिटर होता है यहां पर। They keep the team informed about any potential adverse effect, लगातार टीम को इन्फॉर्म किया जाता है कि कोई potential adverse effect and any additional monitoring that may be required. कोई पोटेंशियल एडवर्स इफेक्ट तो नहीं है दवाइयों के, या कोई एडिशनल मॉनिटरिंग की या कोई और प्रॉब्लम तो नहीं हो रही जिसको भी हमको देख रेख करनी है, ठीक है। Exposure to potential drug drug interaction is a significant risk related with the ADE, ठीक है ना, ऑकरेंस इन एनआईसीयू। तो कह रहा है पहले हम एडीई को समझ लें तो ताकि ये वाला पॉइंट हमें अच्छे समझ में आए। एडीई क्या होता है? ADE occur when the antibodies generated during an immune response recognize and bind to pathogen. Immune response हुआ मतलब कोई हमारी बॉडी में पैथोजन वगैरह आया, बैक्टीरिया वायरस आया, इम्यून हमारी बॉडी में जनरेट हुआ, इम्यून सिस्टम आ गया फटाक से मारने के लिए उसको, लेकिन वो पैथोजन से बंध तो गया, मारता नहीं उसको, but they are unable to prevent infection. हमारा इम्यून सिस्टम, हमारे जो बॉडी के सैनिक आए, डब्ल्यूबीसी आए, वो पैथोजन से आगे चिपक गए उसे, लेकिन मार नहीं पा रहे हैं, रोक नहीं पा रहे हैं। इंस्टीड बजाय इसके these antibodies act as a Trojan horse. ये जो एंटीबॉडीज है ट्रोजन हॉर्स, यानी कि घोड़े पे सवार कर लेना एक तरह से, ठीक है, क्या करते हैं, allowing the pathogen to get into cells and exacerbate the immune system. बजाय इसके ये पैथोजन को सेल के अंदर लेके जा रहे हैं, ठीक है, और इम्यून सिस्टम को और बढ़ावा दे रहे हैं। अब हमारी बॉडी का इम्यून सिस्टम बढ़ रहा है, मतलब भाई ऑब्वियसली सैनिक बढ़ रहे हैं लेकिन मार नहीं रहे हैं, दैट इज कॉल्ड एडीई, ठीक है ना। ओके, तो यहां पे क्या हो गया, exposure to patient potential drug drug interaction, potential drug drug interaction, drug drug interaction से क्या होगा, is a significant risk related with the ADE occurrence in the NICU. तो एडीसी उम्मीद कर रहा हूं कि क्लियर हो गया होगा, क्लियर है, ठीक है ना। तो ये चीज एक मेजर किया जा रही है, ड्रग ड्रग इंटरेक्शन हो गया, देन एडी हो गया, एडी पता ना क्या हो गया, एडवर्स ड्रग इवेंट्स हो गए हमारे पास, then medication most commonly administered include, ये इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे लिए, कौन से मेडिसिन दी जाती है, ampicillin, frusemide, dopamine, erythromycin, Sildenafil, ibuprofen and fluconazole. Okay, आगे आते हैं इमरजेंसी वार्ड्स। अब इमरजेंसी वार्ड्स का क्या सीन है? Error can occur if a physician prescribe the incorrect medication. ठीक है, तो यहाँ पर इमरजेंसी वार्ड में क्या एक एक्सीडेंटल केस हो गया। दूसरा एरर हो सकती है अगर फिजिशियन प्रिस्क्राइब कर दे इनकरेक्ट मेडिसिन, अगर फिजिशियन ने कोई गलती से गलत दवा दे दी है, ठीक है, तो एरर हो सकता है। If the prescription intended by doctor is not the one, या जो प्रिस्क्रिप्शन है इंटेंडेड, डॉक्टर जो प्रिस्क्रिप्शन चाहता है देना by the doctor is not the one, वो प्रिस्क्रिप्शन नहीं दी गई, क्यों? Not the one communicate to the pharmacy due to, ऐसा क्या हो गया कि जो डॉक्टर ने दवाई लिखी वो पेशेंट के पास नहीं पहुँची, उसका रीजन क्या हुआ, जो कम्युनिकेट, कम्युनिकेशन हुआ फार्मेसी के साथ, क्या हो गया, इलेजिबल रिटर्न प्रिस्क्रिप्शन, यानी कि डॉक्टर ने जो दवाई लिखी थी वो दवा क्लियर नहीं थी, तो फार्मेसी मिस कंफ्यूजन होगी तो गलत दवा पहुँच गई। या मिसहर्ड वर्बल ऑर्डर, डॉक्टर मान लो फोन से कहा कि हाँ भैया ये है, ये दवाई दे देना, या मुँह से बोला, वो मुँह से जब बोला तो वो फार्मासिस्ट जो था क्लियर समझ नहीं पाया, गलत दवा दे दी। या the pharmacy dispenses the incorrect medication और given to the incorrect person, या ऐसा हो सकता है कि फार्मेसी ने कुछ गलत दवा दे दी हो या गलत इंसान को दे दी, इसके पर्चे की दवा उसको, उसके पर्चे की दवा इसको। बात समझ में आ रही है? तो ये सब है मेडिकेशन एरर, इस तरीके से एरर हो सकता है, ठीक है। One of the way to overcome this situation was to use emergency trolleys. इसका आ, किस तरह डील किया जाए कि मान लो अब खा लिए दवा, दिक्कत आई गई है, तो इमरजेंसी ट्रॉलीज रहती है, यानी कि उसके अंदर वो सारे एंटीडोट्स मौजूद रहेंगे जो कि रिएक्शन होने पे या दवा गलत पहुँचने पे उसकी काट उस दवा का असर को खत्म करेंगे, ठीक है ना। रिफिलिंग ऑफ यूज्ड, मिसयूज्ड और मिसिंग आइटम्स, ट्रॉली रहेगी उसके अंदर कोई अगर आइटम खाली हो गया तो रिफिल करेंगे, कोई आइटम मिस है मतलब नहीं है तो उसको हमेशा वहाँ पर मौजूद रखेंगे on the emergency trolley as efficient as possible, जितना संभव हो सके जो इमरजेंसी आइटम्स हैं, दवाइयाँ हैं, उसको वहाँ से हटने नहीं देंगे, हटते ही तुरंत उसको रिफिल कर देंगे। All wards are always fulfilled with, सारे के सारे वार्ड्स होते हैं always fulfilled with emergency medication such as, emergency ward के अंदर कौन कौन सी मेडिसिन रहेंगी, इमरजेंसी मेडिसिन कौन कौन सी है, adrenaline, salbutamol, atropine, frusemide, hydrocortisone, insulin, lidocaine and medical oxygen. Emergency wards में ये मेडिसिन पहले से ही हमेशा मौजूद रहेंगी। क्लियर हो गया? तो उन चारों वार्ड के बारे में हमने जाना कौन सी इंपॉर्टेंट मेडिसिन है। अब distribution की बात करें तो यहाँ साफ साफ एक बात लिखी हुई है, the medicine are already distributed in all these care unit from pharmacy department.
ठीक है ना, पहले से ही डिस्ट्रीब्यूट हो चुकी होती है। यहाँ पे ऐसा नहीं होता जो इमरजेंसी दवाइयां है ना वो लिमिटेड है, पता है वो 10 12 15 जो भी हैं पहले से मौजूद रहेंगी। All the medicine are stored at required condition. मान लो कोई इंजेक्शन के फॉर्म में होनी चाहिए, इंजेक्शन के रूप में अवेलेबल रहेगी, तो पहले से ही उस रूप में मौजूद रहती है वहां पर। नर्सेस और pharmacist regularly check the medicine and fills the required medicine with the proper documentation. Nurses और फार्मासिस्ट पहले से चेक करके रखेंगे कि वो जो इमरजेंसी पूरी लिस्ट बनी हुई है दवाइयों की वो वहां मौजूद है या नहीं है, और अगर मौजूद नहीं है तो डॉक्टर का प्रिस्क्रिप्शन लेकर के डॉक्यूमेंटेशन प्रॉपर करके उसको रिफिल करके वहां पहले से ही मौजूद रखेंगे, ठीक है ना। इन जो ऊपर जो हमने वार्ड्स पढ़े हैं ये, इनमें ऐसा नहीं होगा कि पेशेंट आया फिर डॉक्टर पर्चा लिख रहा है फिर पर्चा जाएगा फिर दवाइयां आएंगी, ऐसा नहीं होगा, पहले से दवाइयां मौजूद रहेंगी, ठीक है ना। इन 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 वार्ड्स में किस किस सिचुएशन का पेशेंट आएगा पहले से डिसाइडेड है, तो मेडिसिन पहले से वहां मौजूद रहती है। क्लियर है? Now automated drug dispensing system and devices, automated, ठीक है ना। अब क्योंकि चीजों को हम लोग क्या चाह रहे हैं, सोफिस्टिफिकेशन, है ना। जैसे कि एक छोटी सी बात बताऊं मैं, आजकल इसका उदाहरण ले लो, जैसे मैं यहाँ बोर्ड पे पढ़ा रहा हूं <laughs> ठीक है। पहले क्या था, एक साधारण बोर्ड होता था, उस पर पढ़ते थे। अब क्या है, टेक्नोलॉजी आगे एडवांस हो गया सिस्टम, इससे काफी सुविधा हो गई है, बार बार लिखना नहीं है, मिटाना नहीं है, डस्टिंग नहीं है, तमाम चीजें हैं। तो इसी तरीके से अब क्या हम चाह रहे हैं, फार्मेसी जो बहुत बड़ी बड़ी होती है, मैं एक वीडियो दिखाऊंगा तुम लोगों को, उनमें क्या होता है <coughs> उसमें क्या होता है, केवल डॉक्टर ने, डॉक्टर अपने यहां बैठा हुआ है, लिख देगा पर्चा, प्रिस्क्रिप्शन एंटर मारेगा, वो जो लिंकअप होगा फार्मासिस्ट के सिस्टम से, सीधा पर्चा पहुंचा फार्मासिस्ट के सिस्टम पर, उसने कहा अच्छा ठीक है, पेशेंट वहां चला जाएगा फार्मेसी के पास, जो फार्मासिस्ट होगा वो केवल क्या करेगा, यहां पर लिख करके दवाइयां लिख करके एंटर मारता जाएगा, क्वांटिटी लिखेगा, एंटर मार देगा। ये दवाई मान लो एस्प्रिन की 10 गोलियां, एंटर मार देगा, ठीक है ना। तो जो रोबोटिक सिस्टम है, जितनी भी दवाइयां होती है, जैसे कि आजकल तुम लोगों ने देखा है ना कि बैंक्स में पासबुक के पीछे बार कोड होता है, देखा है बार कोड? अपना शॉपिंग मॉल में जाओ तो बार कोड होता है, स्कैन करते हैं, ठीक है, पासबुक के पीछे बार कोड होता है, डाल देते हैं, स्कैन होकर सारी एंट्री हो जाती है। वैसे ही पहले से ही दवाइयों के ऊपर ना बार कोड रहता है, वो बार कोड इतना काम जरूर करना पड़ता है, उन बार कोड्स को, उन बार कोड्स की एंट्री करनी पड़ती है पहले से सिस्टम में, तभी सिस्टम उसको पहचानेगा, ये काम जरूर होता है, ठीक है। ये काम हो जाने के बाद सिर्फ जैसे ही उसने एंटर मारा एस्प्रिन की 10 गोलियां ये, तो वो रोबोटिक सिस्टम जाएगा, उसको पता है, उसके नॉलेज में है कि कितनी हाइट पर कहां पर कहां कौन सी दवाइयां रखी हैं, वो जाता है वहां से उसको निकालता है और आगे सप्लाई कर देता है। सिस्टम बना होता है, दवाइयां लुढ़कती लुढ़कती आ जाती हैं सीधा फार्मासिस्ट के पास। पूरा सिस्टम जैसे मशीन्स होती हैं, देखो दिखाता हूं मैं, एक कंपनी है I think ओमनीसेल करके है जो ये सब बनाती है, मैंने उसका वीडियो देखा था तो आप तुम लोगों के लिए निकाल के रखा हुआ है। देखो हाँ, ओमनीसेल का वीडियो है ये, ठीक है ना, ये रोबोटिक सिस्टम बनाती है ये, तो उन्होंने अपना ऐड करने के लिए ये दिखा रखा है, तो मैं भी तुम लोगों को दिखाता हूं जरा। देखो यहां से एंट्री हो जाएगी, दवाई पकड़ा उसने, ओके ठीक है, तो यहाँ से क्या है तुम लोग देख पा रहे हो, ठीक है, दवाइयाँ गई, इनके ऊपर बारकोड होता है, दवाइयाँ आगे शिफ्ट हो रही हैं, वो स्कैनिंग हो रही है उसकी, ठीक है, वो आगे पास हो रहा है। तो इस तरीके से पैकेट्स क्या हो रहे हैं, ये समझ पा रहे हो ना ये। तो ये ऑटोमेटिक सिस्टम है, बड़ी बड़ी कंपनियाँ बनाती हैं, इसको तुम लोग देख सकते हो। देखो उसने वहाँ से दवाई निकाली, तो कुछ नहीं करना है, केवल हमें कमांड देनी होती है। बड़ी बड़ी मशीन्स हैं, हमें दवाइयाँ केवल अपनी जगह पर रखनी होती है, मशीन्स फिर ऑटोमेटिक आकर के अपना सारा काम करती रहती हैं। देख रहे हो करके ये, तो ये पूरा, ये देखो रोबोट ने पकड़ा मशीन, ले गया वो, ठीक है, वहाँ पे उसने लगा भी दी, मतलब हमको स्टोर करने की भी जरूरत नहीं है, वो अपने आप स्कैन करके अपने आप सेट कर देता है, ठीक है। तो ये है, ये शायद आई थिंक ओमनीसेल कंपनी वालों का है, आजकल बड़े बड़े रोबोटिक सिस्टम चल रहे हैं। ठीक है बेटा, बात समझ में आ गई, मैं इसको यहाँ पॉज कर दे रहा हूँ। ओके, तो चलते हैं पीछे, अब हम लोग आ जाते हैं। तो ये मैं तो दिखा रहा था कि ऑटोमेटेड का मतलब तुम लोगों को समझ में आया कि ऑटोमेटेड तुम लोग डालोगे ना, automated drug dispensing machine YouTube पे डालना, ठीक है ना, वहाँ बहुत सारे तुम्हें मिल जाएँगे। ठीक है, क्लियर है? ओके, आगे आते हैं, क्लियर है। तो बड़े बड़े फर्म्स जो हैं, जैसे अभी ये ओमनीसेल वाला है, तो ये ओमनीसेल एक मेरे को मिल गया, तो ओमनीसेल वालों को ऑर्डर करेंगे, तो ओमनीसेल वाले वहाँ पर जाएँगे, पूरा सेटअप सेट करते हैं और कर देते हैं। तो ठीक है, हम देखते हैं अब ये इसकी शुरुआत कहाँ से होगी, समझते हैं जरा। As early as 1970, pharmacists were using automated technology to improve the efficiency of drug distribution process. लगभग 1970 से ये शुरुआत हो गई थी, फार्मासिस्ट यूज कर रहे थे ऑटोमेटेड टेक्नोलॉजी को to improve the efficiency of drug distribution process. In California, California की बात करें, one pharmacy used computers to improve the speed and accuracy of prescription le-, uh, prescription level preparation in combination with conveyors to quickly move the patient's order. Conveyors, ठीक है ना, जो कन्वेयर का इस्तेमाल कर लिया कि यहाँ से कर दिया कन्वेयर। कन्वेयर क्या होता है, बेल्ट लगी होती है जो ऐसे गोल गोल घूमती रहती है, है ना। तो कह रहा है uh, improve the speed and accuracy of prescription level preparation in combination with conveyors to quickly move the patient's order to different preparation area within the pharmacy. मान लो मेरी यहाँ फार्मेसी है और एक कमरा है वो थोड़ा सा आगे है, तो कन्वेयर लगा दिया है, एक बेल्ट से लगा दिया है, जो प्रिपरेशन किया उसके ऊपर रख दिया, वो कन्वेयर उसे वहाँ तक ले गया। तो शुरुआत हो गई एक तरह से ऑटोमेशन की, हमें यहाँ पे आदमी की जरूरत नहीं पड़ी।
Okay, now the first automated system such as Drugomatic and Kirby Lister, सबसे पहले ये आए थे सिस्टम, इनका काम क्या था, सिंपली काउंट द टैबलेट। तुमने देखा होगा कि जैसे कि टैबलेट्स होती हैं जब बहुत लंबे समय तक चलती हैं तो उसको क्या है काउंट करके कि 100 टैबलेट देनी है, तो आजकल तो रैपर में आ रहा है, लेकिन तुम लोग जैसे देखते होगे फॉरेन कंट्रीज वगैरह में वहाँ पे डिब्बी के अंदर टैबलेट दी जाती हैं, तो वो 100 टैबलेट, 100 टैबलेट को पहले काउंट करो फिर डिब्बी में भरो, टाइम लगता है। तो ये जो मशीन्स हैं ये काउंट कर लिया करती थी, तो ये पुरानी मशीन्स हैं। सबसे पहले सिर्फ कितना काम था काउंटिंग का, which is the pharmacist then place into the vial, बाद में वायल के अंदर फार्मासिस्ट उनको रख देगा और पैक करके दे देता था। तो बहुत पहली शुरुआत हो गई थी इसकी। Today there are system that automate the entire dispensing process. जैसे मैंने अभी आपको दिखाया कि आजकल ऐसे सिस्टम मौजूद है कि पूरा डिस्पेंसिंग प्रोसेस, सामान लगाने से लेके सामान निकालने तक सारा सिस्टम करते हैं। The pharmacist touches the product only when checking the prescription. Pharmacist last में प्रोडक्ट को टच करता है जब फाइनली डिस्पेंस करने जा रहा होता है कि सारी चीजें सही हैं, एक बार क्रॉस चेक कर लेता है बिफोर काउंसलिंग द पेशेंट। बात समझ में आ गई है। Automated medica-, uh, medication dispensing machine ADM first became available in the 1980। सबसे पहले कब आ गया थे? 1980 में आ गया था। सिंस दैट टाइम, उस समय से they have grown in popularity and now the majority of hospital, उस समय से तब से इनकी पॉपुलैरिटी लगातार बढ़ रही है और आजकल मेजॉरिटी ऑफ हॉस्पिटल में, यानी कि ज्यादातर हॉस्पिटल में यूज दिस मशीन, इस मशीन का इस्तेमाल हो रहा है या करते हैं। They are also referred to as automated medication dispensing cabinet ADC as well, इसको हम एडीसी भी कहते हैं। These are computer controlled storage unit for medications. बात समझ में आ गया। Let's see some videos. Actually video मेरे को यहां दिखानी थी लेकिन वीडियो मैंने पहले दिखा दी, ठीक है, क्लियर है यहां तक। एक इंट्रो हो गया। अब देखते हैं हमें इसके अंदर पढ़ना क्या क्या है। भाई क्यों चाहिए हमें ऑटोमेशन? हमें कॉस्ट, जहां चार आदमी रखेंगे मशीन पे एक बार पैसा खर्च होगा, चार आदमी जो हमने रखे हुए हैं उनको बार बार सैलरी देनी है, कॉस्ट कम हो गया। इंप्रूविंग ऑपरेटिंग एफिशिएंसी, फटाफट काम होगा यहाँ पर, 24 घंटे एक आदमी बैठा है, कमांड कर दी तो कोई थकान नहीं है, ठीक है। इंप्रूविंग ऑपरेटिंग एफिशिएंसी और बारकोड है तो मशीन बारकोड में वही चीज सिलेक्ट करती है, कोई भी एरर नहीं हो सकता यहाँ पे, क्योंकि दवाई पढ़ने की जरूरत नहीं है, वो बारकोड के हिसाब से काम हो रहा है। ग्रोइंग रिवेन्यूज, ठीक है ना, पैसा बढ़ रहा है इससे। Enhancing safety and quality, safety और क्वालिटी बढ़ रही है इससे। Integrating and managing data, data जो चीज निकल गई खटाक से, अच्छा ये वाली दवाई इतनी निकल गई, ऑटोमेटिक एंट्री हो रही है उसकी, जो चीज ऐड हो गई है स्टोर में आ गई, ऑटोमेटिक एंट्री हो रही है उसकी, ठीक है। Integrate and managing data, integrate मतलब और सारा डाटा आपस में इंटीग्रेट हो जाता है कि ये आइटम आ गया है, ये आइटम चला गया है, इतना आइटम बचा है, सब ऑटोमेटिक दिख रहा है वहां पर। प्रोवाइडिंग आउटस्टैंडिंग कस्टमर सर्विस, काम जल्दी जल्दी हो रहा है, ठीक है, सेटिस्फैक्ट्री काम हो रहा है, तो कस्टमर को हम काफी अच्छी सर्विस दे पा रहे हैं। तो यही इसके गोल थे।
और technology and automated device applied throughout the medication use process. क्या है? टेक्नोलॉजीज एंड Automated डिवाइसेस, हम पूरे मेडिकेशन प्रोसेस में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, समझते हैं। सबसे पहला काम क्या होगा? प्रिस्क्राइबिंग। डॉक्टर जब प्रिस्क्राइब करता है तो आजकल ऐसे सॉफ्टवेयर आ गए हैं, क्लिनिकल डिसीजन सपोर्ट सॉफ्टवेयर। वो डिजीज डालेगा, कंडीशन डालेगा, तो उसके हिसाब से एक लिस्ट बन के आती है कि अच्छा ये बीमारियाँ तो ये दवाइयाँ बेस्ट हो सकती हैं, ठीक है। तो एक सॉफ्टवेयर ऐसे भी आते हैं, कंप्यूटराइज प्रिस्क्राइबर ऑर्डर एंट्री। फिर वो कंप्यूटर में ही प्रिस्क्राइबर क्या करेगा, एंट्री मार देगा कि ये, ये दवाइयाँ, अच्छा ये दवाइयाँ हो सकती हैं, वो भी अपना दिमाग लगाएगा और एंट्री मार देगा। शुरुआत हो गई। देन ये हमारे कोर्स में ये है डिस्पेंसिंग, वहाँ से ऑर्डर सीधा कहाँ चला गया, सेंट्रलाइज रोबोटिक डिस्पेंसिंग टेक्नोलॉजी वहाँ चली जाएगी, ठीक है। Centralise narcotic dispensing and inventory tracking devices, अगर नार्कोटिक वाला प्रिस्क्रिप्शन गया तो वहाँ चला जाएगा। डिसेंट्रलाइज Automated dispensing डिवाइसेस, ठीक है, ये हो गया सेंट्रलाइज जो मेन चला गया। ये डिसेंट्रलाइज Automated dispensing डिवाइस हो सकते हैं। Unit dose medication repacking system, dispensing में हम इन सब का इस्तेमाल करते हैं। यूनिट डोज मेडिकेशन रिपैकिंग, एक एक डोज को अगर पैक करना है तो वो भी आजकल रोबोटिक सिस्टम से हो जाता है, ठीक है। Then administration, bar code medication administration technology, यानी कि हम लोग बार कोड के हिसाब से पूरा पूरा उसका एडमिनिस्ट्रेशन चल रहा है। Monitoring, electronic clinical documentation system, पूरा डॉक्यूमेंट ऑटोमेटिक, एक एंट्री मारो भैया आज पूरा दिन क्या रहा, खट, इतना आया इतना गया, इतना सेल, इतनी बचत, पूरा निकाल के दे देगा। तो शुरुआत से लेके आखिरी तक सारा सिस्टम आजकल क्या हो गया है, टेक्नोलॉजी पे हो गया है, रोबोटिक होता जा रहा है, ठीक है ना। हमारे कोर्स में मेन किस पे फोकस कर रहे हैं हम लोग, डिस्पेंसिंग पे। तो डिस्पेंसिंग में क्वेश्चन क्या आएगा, एक तो गोल आ सकता है, गोल से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, एक आ सकता है क्वेश्चन एडवांटेज और डिसएडवांटेज के। ये इंपॉर्टेंट बनता है कि आखिरकार रोबोटिक के क्या फंक्शन है, ठीक है। तो फंक्शन क्या है, improving safety, efficiency and stock control for maximising storage capacity, obvious सी बात है, ठीक है। सेफ्टी, एफिशिएंसी, क्षमता बढ़ाएगा, स्टॉक कंट्रोल, स्टॉक कंट्रोल रहेगा, कितनी दवाइयां गई आई, अब आदमी के हाथ की तो बात है नहीं, मशीन कर रही है, ठीक है। स्टोरेज कैपेसिटी बढ़ जाएगी। पहले हम एडवांटेज देख लें। This technology stores and retrieves the medication automatically. ये दवा, ये जो मशीन्स हैं ये क्या करती हैं, स्टोर करती हैं और रिट्राइव, रिट्राइव मतलब एक तरह से डाटा हम लोग जो याद करते हैं ना, तो कलेक्ट करना कि हाँ ये दवाई यहाँ रखी है, दवाई यहाँ रखी है। रिट्राइव द मेडिकेशन ऑटोमेटिक ऑटोमेटिकली। तो यहाँ पर क्या है, सोचने की जरूरत नहीं है, इंसान क्या अरे भूल गया मैंने यहाँ रखी थी कि यहाँ रखी थी, ठीक है। Ability to provide instantaneous safe dispensing, तुरंत इधर एंट्री मारी, तुरंत दवाई निकाल के देखे तो मशीन कैसे फटाफट काम कर रही थी, खटाक से निकाल के दवाई दे देती है। Why was just can devote more time to the clinical care to the, uh, यहाँ पे थोड़ा सा लाइन कुछ गलत हो गया। Why was just can devote more time to the clinical care of the patient. यहाँ पर थोड़ी सी लाइन गड़बड़ हो गई एक्चुअली, तो यहाँ पे आना चाहिए जो फार्मासिस्ट है, pharmacist can devote more time to the clinical care of the patients, है ना। जो फार्मासिस्ट वगैरह हैं, जो नर्सेस वगैरह हैं, वो क्लिनिकल केयर में ज़्यादा से ज़्यादा टाइम दे सकते हैं, ठीक है। ये थोड़ा सा यहाँ पे लाइन कुछ गड़बड़ हो गई है, यहाँ से ये लाइन हटा देंगे तो यहाँ पे लिख देंगे pharmacist. Okay, adding value to clinical roles, ठीक है ना। अब वहां पर क्या है, हमारे पास चीजें साइंटिफिक है, रोबोटिक है, तो चीजें बहुत एक्यूरेसी के साथ होती हैं, तो वैल्यूज ऐड होती हैं। Improve prescription filling time and patient waiting time. Prescription filling का मतलब होता है एक तरह से जब पर्चा का फार्मासिस्ट, फार्मेसी में पहुंच जाना, वहां से एंट्री को नोट करना, दवाइयां निकालना और देना, ये पूरा काम प्रिस्क्रिप्शन फिलिंग के अंदर आ जाता है। तो उसका टाइम क्या होता है, कम हो जाता है, पेशेंट को कम वेट करना पड़ता है। Robot can store up to 35,000 medicine, जो अब तक का जो रोबोट बन रहे हैं, ठीक है, उसमें लगभग 35,000 दवाइयां वो अपने अंदर स्टोर कर सकता है, डिस्पेंस कर सकता है। 12 प्रिस्क्रिप्शंस इन अ मिनट, एक मिनट के अंदर 12 प्रिस्क्रिप्शन तक वो दे, मतलब निकाल करके, फटाफट निकाल करके दे सकता है। इतना फास्ट इंसान काम नहीं करता। Improve efficiency, reduce pharmacy staff and workload, है ना। फार्मेसी स्टाफ और वर्कलोड भी क्या होता है, कम होता है, एक आदमी या दो आदमी काफी है। इंप्रूव डॉक्यूमेंटेशन, अब हर चीज के लिए डॉक्यूमेंटेशन अलग से करने की जरूरत नहीं है। ऑटोमेटिक जो दवाई निकल रही है, जो जा रही है, किस पेशेंट के नाम से आई है, किसने किस एड्रेस पे था पेशेंट, वो ऑटोमेटिक एक बार फीड हो गया, उसी के नाम पे सब चल रहा है। Reduce job stress and staff turnover, है ना, बार बार स्टाफ को बदलने की जरूरत नहीं है और स्ट्रेस कम हो गया। Authorised access only enhance security, केवल अब रोबोटिक मशीन है, उसको कमांड देने के लिए केवल और केवल ऑथराइजेशन चाहिए एक या दो लोगों। अब सबके पास दवाइयां जो हैं वो पैक्ड हैं, केवल रोबोट जाके निकाल सकता है। तो रोबोट का ऑथराइजेशन हो गया, रोबोट को कोई एक इंसान कंट्रोल कर रहा है, दवाइयां सबके हाथ में नहीं लग सकती हैं। और सिक्योरिटी, जैसे कि अब नारकोटिक्स वगैरह है, उनकी सिक्योरिटी वगैरह बढ़ गई है, उसका मिसयूज होना क्या है, कम हो जाएगा, ठीक है। तो ये काफी सारी इसकी एडवांटेज है। डिसएडवांटेज की बात करें, lack of definitive evidence that this technology actually reduce dispensing error. अभी तक इसका कोई ये एविडेंस नहीं मिला कि वाकई में ये डिस्पेंसिंग एरर को कम कर रही है, ऐसा इसका कोई अभी तक सबूत नहीं मिला है। खर्चा एक्सपेंसिव होता है, पूरा रोबोटिक सिस्टम को सेटअप करना काफी खर्चीला होता है। स्किल्स रिक्वायर्ड, उसको फिर क्या है, हमको भाई उसको ऑपरेट करने के लिए भी क्या चाहिए, स्किल चाहिए, हर कोई ऑपरेट नहीं कर पाता है। Additional training and technical help, technical help कहीं खराब हो गया, अगर एक सिस्टम भी खराब हो गया तो पूरा सिस्टम ठप पड़ जाता है, तो एक टेक्निकल स्टाफ चाहिए होता है उसके लिए 24 आवर एडिशनल ट्रेनिंग चाहिए होती है, कैसे कैसे उसे ऑपरेट करना है। Down time, system failure and inflexibility. Down time मतलब अगर एक सिस्टम फेल होता है पूरा सिस्टम रुक जाएगा, ठीक है, वो उतना ही टाइम क्या होगा, फिर आगे वो काम रुक ही जाएगा, ठीक है, फिर वो काम आगे बढ़ेगा ही नहीं। तो डाउन टाइम, सिस्टम फेलियर और इनफ्लेक्सिबिलिटी तीनों आ जाते हैं इसके अंदर। कॉस्ट एंड स्पेस इशूज, कहीं ना कहीं कीमती है और जो जगह चाहिए, Automated ऐसा नहीं छोटी छोटी जगह पे लग जाता है, ऑटोमेटिक मशीन के लिए काफी स्पेस चाहिए होता है। तो ये इसके कुछ क्या है, डिसएडवांटेज है। क्लियर हो गया।
चलें आगे, और क्या है इसमें देखें जरा। वर्किंग, अब वर्किंग सिंपल है, the doctor prescribe the medicine, doctor ने मेडिसिन प्रिस्क्राइब कर दी ऑन द कंप्यूटर, कंप्यूटर के ऊपर। Robotic dispensing system is used to store medicine by barcode, computer पर उसने स्टोर कर दी, बारकोड से वो क्या पहचानेगा। Then drugs can only be supplied by robot by barcode definition, barcode को पहचान पहचान करके वो दवाइयां लेकर के आता है। The electronic prescription prescribed by the physician contain a barcode, hence जो इलेक्ट्रॉनिक प्रिस्क्रिप्शन उसने प्रिस्क्राइब किया है, क्या कहते हैं डॉक्टर ने, उस पर भी एक बारकोड होता है। Hence the robotic dispensing system scan it and bar, uh, scan it and barcode item is selected and dispensed. जब वो प्रिस्क्रिप्शन को स्कैन कर लेगा कि हाँ ये प्रिस्क्रिप्शन ओके है, फिर वो आगे जाकर के जो आइटम है बारकोड जिनके पर लगा हुआ उनको स्कैन करेगा और बाहर निकालेगा। There is then direct electronic link between the medicine barcode and item selected. ठीक है, डायरेक्ट इलेक्ट्रॉनिक लिंक होता है कि कौन सी मेडिसिन है, उस पर कौन सा बारकोड है, किसको सिलेक्ट करना है on the electronic prescription and the and the label that is printed. ठीक है ना, तो सिंपल सी कहानी है, वर्किंग में वही वाली कहानी आ गई। यहां पर क्या करना है कि डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किया, जो रोबोट होगा वो बारकोड को पहचानेगा, उसी मेडिसिन को सिलेक्ट करेगा और डिस्पेंस कर देगा। सिंपल सी भाषा में लिखना है इसको, ठीक है ना, बहुत ज्यादा अगर हॉट पॉट मत कर देना इसको। बात समझ में आ गई है। तो ये सिंपल वर्किंग है, सब कुछ आजकल कंप्यूटराइज हो रहा है। कुछ जगह पे तुम लोग देख भी रहे होगे कि डॉक्टर इधर पर्चा लिखता है, आजकल ये तो देख ही रहे होगे, रोबोटिक वाला नहीं देख रहे होगे। डॉक्टर ने इधर से पर्चे में एंट्री मारी और वो सीधा पर्चा कहां पहुंचा, फार्मेसी के पास। तो एंट्री पहुंच गई, वो अपना नाम लेकर के जो वो होता है क्या कहते हैं पेशेंट, वो चला जाता है वहां पर और कहता है कि हाँ आपकी ये मेडिसिन है। फिर वहीं से आपको कंप्यूटराइज पर्चा निकल करके मिलता है डॉक्टर का। यस, डॉक्टर का पर्चा, उसमें सब कंप्यूटराइज लिखा रहता है, आपकी ये दवाइयाँ हैं, ये सब चीज़ें, क्या डायग्नोस हुआ, सब कुछ कंप्यूटराइज लिखा हुआ रहता है। ओके, तो ये सब ऑटोमेटेड सिस्टम था, थोड़ा सा पढ़ना था। यहाँ पे एडवांटेज डिसएडवांटेज ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे, गोल्स क्या थे उसके वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे, ठीक है। और ये अपना आ गया mind nurture ऐप, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है कि ऑटोमेटिक सिस्टम में हमें मेनली एडवांटेज डिसएडवांटेज पे ज़्यादा फोकस करना है। ओके, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, पढ़ते रहना है और रिवीजन करना है। All the best.